हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज फिर से चलते हैं अपने किचन की ओर और देखते हैं कि आज हमारे किचन में कौन-कौन सी टिप है जो कि आपके काम को बिल्कुल आसान कर देती है। कई बार जब हम किचन में फंस जाते हैं ना, तो ये छोटी-छोटी टिप है ना, ये आपके बहुत काम आती है। होती तो ये टिप बहुत छोटी-छोटी है, लेकिन ये जब हम अपने किचन में इन छोटे-छोटे काम में फंस जाते हैं ना, तो ये टिप हमारे बहुत काम आती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और अगर आपके पास भी इस तरह के किचन से जुड़ी हुई कोई टिप और ट्रिक्स हैं तो आप मुझे लिख भेजें, मैं आपके साथ आपके किचन टिप को शेयर करूंगी। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं कि आज हमारे किचन में हमारी पहली टिप कौन सी है। तो आज की मेरी पहली टिप है, कढ़ी बनाते वक्त अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी कढ़ी फटेगी नहीं और बड़ियाँ भी सॉफ्ट होगी। तो वड़ियों के लिए वड़ियाँ के बेसन को अच्छी तरह फेंटिए तो आपकी वड़ियाँ सॉफ्ट बनेगी। कढ़ी बनाने के लिए आपको बेसन को और छाछ को या फिर दही को अच्छी तरह फेंट लेना है और फेंट करके आपको कढ़ाई जब आपका तड़का लगाने में ठंडा हो जाए, आप डाल दीजिए उसमें जीरा राई जो भी डालते हैं, और कढ़ाई को थोड़ा ठंडा कर लीजिए, फिर आप अपने छाछ को और बेसन को डालिए, तब आपकी कढ़ी नहीं फटेगी। और जब आप नमक तब डालें जब आपका बेसन उबाल पे आ जाए, तब आप इसमें नमक डालें तो आपकी कढ़ी नहीं फटेगी। और आप बड़ियाँ डाल करके एक से दो उबाल ले आएँ, तब आप देखेंगे कि आपकी बड़ियाँ बिल्कुल इसमें सॉफ्ट बनी रहेगी। तो इस तरीके से अगर आप कढ़ी बनाएंगे तो आपकी कढ़ी और बड़ी दोनों ही बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो ट्राई करें इसे। घर में अगर आप आमचूर पाउडर बनाना चाहते हैं तो आप सबसे पहले आम को अच्छी तरह धो लीजिए और धो करके इसे 10 से 15 मिनट के लिए पानी में छोड़ दीजिए और फिर इसे निकाल करके किसी सूखे कपड़े में रख दीजिए। इसे अच्छी तरह पोंछ लीजिए और पोंछ करके इसे छील लीजिए। छील करके पतली पतली बिल्कुल इसकी कतली काटेंगे तो ये जल्दी सूखेगा, मोटी होगी तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। और पतली पतली कतलियाँ काट करके इसे धूप में 3 से 4 दिन के लिए सुखा दीजिए। आप देखेंगे बिल्कुल ये सूख करके जिस तरह लकड़ियाँ टूटती हैं ना, उस तरह ये टूटने लगेगा। और ये इसे पीस लीजिए। पहले इसे धीरे धीरे पीसिए यानी कि पल्स मोड पे, और फिर इसे कंटिन्यू चला करके इस तरह पीस लीजिए। होममेड ये आपका आमचूर पाउडर बन करके तैयार है। इसमें कोई मिलावट नहीं है। आपने किस तरह इसे तैयार किया है वो भी आपको पता है। साफ़ सुथरे जगह से आपने सुखाया है, साफ़ सुथरे तरीके से इसे आपने काटा है, तो आप ये इस तरह आमचूर पाउडर आसानी से तैयार कर सकते हैं।
अगर आप प्याज डालकर चटनी बना रहे हैं तो आप कच्चा प्याज ना डालकर अगर प्याज को हल्का सा सौटे कर लेंगे तो आप देखेंगे कि आपके चटनी से स्मेल बिल्कुल नहीं आएगी। और आप इसे तीन से चार दिन तक या फिर आप चाहें तो इसे एक वीक तक फ्रिज में रख करके स्टोर कर सकते हैं। आपकी चटनी से प्याज की महक बिल्कुल नहीं आएगी, ना तो आपके फ्रिज से आएगी प्याज की महक, क्योंकि अक्सर हम कच्चा प्याज अगर रख देते हैं अपने फ्रिज में तो पूरा फ्रिज कच्चे प्याज की तरह महकने लग जाता है, यानी कि प्याज की तरह महकने लग जाता है। और आप जब भी धनिया पत्ती डालें तो धनिया की पत्ती के साथ साथ में धनिया की डंडी भी ज़रूर डालें, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर और काफ़ी अच्छी खुशबू इसमें होती है। तो धनिया की पत्ती के साथ साथ आप धनिया की डंडी भी इसमें ज़रूर डालें। पुदीना का सिर्फ पत्ता डालें, डंडी नहीं डालें। बंद गोभी का पॉकेट सब्ज़ी बनाने के लिए आपको सबसे पहले बंद गोभी लेना है, बिल्कुल सॉफ्ट और नर्म। तो ऊपर का पत्ता आपको निकाल देना है बंद गोभी का, उसका बिल्कुल नर्म वाला जो पत्ता होता है ना, वो वाला चाहिए। और बीच में जो डंडियाँ होती है मोटी मोटी किसी में, उसको आपको नाइफ से उसको निकाल देना है। ऊपर का बिल्कुल हार्ड वाला जो पार्ट है ना, उसको निकाल देना है। और अब आपको इसमें बेसन लगा करके इसे फोल्ड करना है। अगर आप नरम नरम पत्तियाँ लेंगे ना, तो नरम नरम पत्तियों से ये फोल्ड अच्छी तरह हो जाता है। पत्तियों को लेकर के आपको इसे थोड़ा सा गर्म पानी में डालना है। गर्म पानी में डालने से भी ये थोड़ा नरम हो जाता है। बहुत ज़्यादा गर्म पानी में आपको नहीं डालना है, गुनगुने से थोड़ा सा ज़्यादा गर्म हो, बस वैसे पानी में आपको इसे डाल करके दो से तीन मिनट के लिए छोड़ना है और फिर निकाल करके इसे बनाना है।
आई होप आपको मेरा ये सारा टिप पसंद आया होगा। अगर आपको मेरी ये टिप थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ एक लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इसे शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके पास भी इस तरह की कोई टिप है तो आप मुझे लिख भेजें, मैं आपके साथ आपके भेजे हुए टिप को शेयर करूँगी। तो मिलेंगे फिर इसी तरह के किचन टिप, तब तक के लिए take care and bye bye.